दोस्तों, अगर आप तलाश में हैं एक बेहतरीन gaming keyboard की, तो आज हमारे पास Amkette की तरफ से आ जाता है ये EvoFox gaming keyboard, जो कि खास तौर पर उन गेमर्स के लिए बनाया गया है जिनका बजट थोड़ा सा कम है, लेकिन उनको वो सारे फीचर्स चाहिए जो कि उनको एक हाई एंड Keyboard में देखने को मिलते हैं। तो ये Keyboard मैंने मंगा लिया है अपने पर्सनल यूज़ के लिए और देखना ये होगा कि इसमें क्या खास रहता है और इसमें ऐसे कौन से फीचर्स आपको मिल जाते हैं जो कि इसे खास बनाते हैं। चलिए फटाफट ओपन करते हैं इस बॉक्स को, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो इंटरेस्टिंग लगे तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलेगा। तो दोस्तों फटाफट ओपन करते हैं इस Keyboard के बॉक्स को। बेहद सिंपल सा ये बॉक्स आपको देखने को मिल जाता है, जिसे कि आप ओपन कर सकते हैं कुछ इस तरीके से, जैसे कि नॉर्मल ओपन होता है। और ओपन करते ही आपको काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। सबसे पहले तो आपको देखने को मिल जाता है ये कुछ स्टिकर्स वगैरह जिनका इस्तेमाल कर सकते हैं आप भी अपने डेस्कटॉप या फिर Laptop की शोभा बढ़ाने के लिए। ओवरऑल देखने में ये स्टिकर्स काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। साथ में आपको मिल जाता है ये कुछ बेसिक सा पेपर वर्क, जिसमें कि आप ओवरव्यू कर सकते हैं कि भाई इसे किस तरीके से इस्तेमाल करना है, कौन-कौन से फंक्शंस इसमें मिल जाते हैं, ये सारी डिटेल्स आपको इसमें देखने को मिल जाएगी। लेकिन वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि मैं सारी डिटेल्स के बारे में खुद ही आपको बताने वाला हूँ। और उसके बाद ये आपका रहता है Keyboard, जो कि देखने में बहुत ही प्यारा सा लग रहा है। तो पहले इस बॉक्स को साइड में कर देते हैं कुछ इस तरीके से। और अब बात करते हैं इस Keyboard के बारे में। इस Keyboard के बारे में बात करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसका प्राइस बहुत कम रहता है, जिसके बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो उनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे। लिंक्स मैंने प्रोवाइड करा दिए हैं और मैंने कुछ और भी gaming keyboard ट्राई करे हैं, EvoFox के ही ट्राई करे हैं, उनको अगर आप देखना चाहते हैं, उनकी Unboxing देखना चाहते हैं तो उसके भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे। अब दोस्तों हमारा ये प्यारा सा gaming keyboard रहता है जो कि आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। बहुत ही लाइट वेट लग रहा है, प्लास्टिक बॉडी है, लाइट वेट बहुत है, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं आप इसे अगर कहीं कैरी करके भी ले जा रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। इससे पहले मैंने EvoFox का एक Keyboard मंगाया था, वो मेटालिक बेस पर था, लेकिन यहाँ पर ये आपका पूरी तरीके से प्लास्टिक बेस पर होता है, जिसकी वजह से इसे, इसका वेट काफ़ी कम हो जाता है। केबल की बात करते हैं तो आपको अच्छी खासी लेंथ देखने को मिलने वाली है, अच्छा खासा रोल बना हुआ है यहाँ पर, और ब्राइडेड केबल देखने को मिल जाती है जो कि ओवरऑल आपकी उलझती नहीं है। और अगर आपने इसे टेबल के नीचे लगा रखा है या कहीं भी इंस्टॉल करके रखा हुआ है तो बहुत सही रहता है, इजीली आप जो है इसे चला सकते हैं, केबल आपकी कहीं फंसेगी नहीं और लॉन्ग लास्टिंग हो जाती है इस तरीके की केबल। तो ये एक बहुत अच्छा पॉइंट रहता है। काफ़ी पतली भी है, जिससे कि ये चीज़ देखने में काफ़ी अच्छी लगती है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं Keyboard के व्यू की, तो अपने आप में देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे इसे ओवरऑल, यहाँ पर आपको एक फुल साइज Keyboard दे रखा होता है, जहां पर आपको बहुत सारी चीज़ें और भी देखने को मिलने वाली है। ये एक आरजीबी Keyboard है जहां पर आपको लाइटिंग के अलग-अलग मोड्स देखने को मिल जाएंगे। और ओवरऑल अगर हम देखते हैं, सबसे पहले यहाँ पर आपको एक छोटा सा एक तरीके से कह सकते हैं मॉन्स्टर टाइप का बना हुआ देखने को मिलता है, जो कि बहुत अच्छा लगता है देखने में। और साथ ही आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको जो है न्यूमेरिक कीज भी दे रखी होती है इस तरफ पूरे में, और यहाँ पर आपको एक फुल साइज क्वालिटी Keyboard दे रखा होता है। और अगर हम बात करें, यहाँ पर आपको एक विंडो लॉक की दे रखी होती है जो कि एडिशनल रहती है। हालांकि ये आपका सभी operating system like Mac, Windows, Linux, इन सभी के साथ काम करेगा, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अब हम बात करते हैं इसकी लाइटिंग के बारे में कि इसमें आपको क्या-क्या फंक्शंस मिल जाते हैं, किस तरीके से आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उसके बारे में पहले हम इसे अपने कंप्यूटर के साथ सेटअप करा लेते हैं। तो फाइनली दोस्तों मैंने इसे कनेक्ट करा लिया है अपने डेस्कटॉप के साथ। अब देख सकते हैं कि इसकी लाइटिंग भी आपको जलती हुई दिख रही होगी। हो सकता है लाइट की वजह से आपको ना समझ में आ रहा हो, तो मैं आपको दिखा दूंगा बाद में अलग से भी कि इसकी लाइटिंग कैसी लगती है।
और यहाँ पर सबसे पहले अगर हम बात करते हैं कि भाई इसकी स्मूथनेस की, तो मेरे को काफ़ी अच्छा लगा है। और इस तरीके से अगर आप देखते हैं तो बहुत सही आपको इसकी परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी। ये चीज़ मेरे को आपका काफ़ी अच्छी नज़र आ रही है। और मैंने इसे इंस्टॉल करने के बाद थोड़ा देर, थोड़ा देर इसके साथ मस्ती भी करी थी, खेल के भी देखा था, तो मेरे को काफ़ी ठीक ठाक परफॉर्मेंस यहाँ पर इस Keyboard की नज़र आई है। एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा वो ये है कि जब आप इसे टाइपिंग करते हैं तो आपको साउंड नहीं आती है। माइक मेरा यहाँ पर लगा हुआ है, आप देख सकते हैं कितनी कम डिस्टेंस है Keyboard से हमारे माइक की, लेकिन इसके बावजूद भी आप देख सकते हैं कोई बहुत खास साउंड नहीं आ रही है। अगर आप देखेंगे तो बहुत ही साइलेंट Keyboard है। अगर आप इसका इस्तेमाल ऑफिशियल वर्क के लिए, के लिए करना चाहते हैं तो उसमें भी काफ़ी बेहतर रहेगा आपके लिए। लाइटिंग की बात करी जाए तो यहाँ पर आपको लाइटिंग के काफ़ी सारे मोड्स देखने को मिल जाएंगे। लगभग आठ आपको ऐसे मोड्स देखने को मिलेंगे जिनका इस्तेमाल आप अलग-अलग तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहले अगर आप जो है इसमें एक लाइट बटन आपको दे रखी होती है जिससे आप इसे ऑन ऑफ कर पाएंगे। साथ ही अगर आप इसकी फंक्शन की इसके साथ पी यू और पी डी यानी कि पेन अप पेन डाउन की दबाते हैं तो आपको इसकी ब्राइटनेस कम, आ, कम और ज़्यादा होती हुई दिखाई देगी। तो ये एक बहुत अच्छा फंक्शन आपको देखने को मिल जाता है इस Keyboard में। साथ ही अगर आप लाइटिंग का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो आप नॉर्मल लाइट बंद कर दीजिए तो आपका नॉर्मल Keyboard की तरह काम करेगा। और अगर आप जो है इसमें अलग अलग लाइटिंग मोड्स ट्राई करना चाहते हैं तो आपको वन से लेकर एट तक के जो बटन है वहां पर आपको लाइट का सिंबल बना हुआ दिखाई देगा। और जब आप इसे एफ एन की के साथ प्रेस करते हैं तो आपको अलग अलग लाइटिंग मोड्स भी देखने को मिल जाएंगे। लाइक कुछ इस तरीके से आप अलग अलग मोड्स को ट्राई करके देख सकते हैं जो कि कहीं ना कहीं आपके Keyboard को एक नया लुक देंगे। हर बार आपको ऐसा फील आएगा जैसे कि आप कुछ नई चीज इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये टोटली आपके ऊपर होता है कि आप क्या प्रेफर करते हो अपनी पसंद के हिसाब से। नेक्स्ट अगर मेरी बात करी जाए तो मेरे को इसका बाय डिफॉल्ट जो वन नंबर पे आता है वो काफी इंटरेस्टिंग लगता है, क्योंकि उसमें आपको एक पैटर्न दिखाई देता है जो कि एक वेव फॉर्म में आपको आरजीबी का दिखाई देगा। ये चीज काफी अच्छी लगती है देखने में। अगर आप चाहें तो इसे सिंगल कलर में भी ग्लो करवा सकते हैं, उसके भी ऑप्शंस आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। तो फिलहाल कमेंट करके दोस्तों बताइएगा कि आपको ओवरऑल ये gaming keyboard कैसा लगा है। और मुझे को तो काफी इंटरेस्टिंग लगा है क्योंकि इसमें आपको आरजीबी फंक्शन मिल जाता है काफी बजट में रहकर। इसकी प्राइस बहुत कम है, एक बार आप उसे जाकर चेक करिएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और उस प्राइस रेंज के हिसाब से इसमें जो फीचर्स मिल गए हैं मुझे लगता है अपने आप में बहुत ही बेहतर रहते हैं। ओवरऑल मेरा रिव्यू सिर्फ इतना ही है कि अगर आप एक बजट में रहकर gaming keyboard चाहते हैं या फिर अगर आप इनिशियल स्टेज पर टाइपिंग वगैरह सीख रहे हैं तो ये Keyboard आपके लिए एक बहुत बेहतर ऑप्शन होगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो इंटरेस्टिंग लगे तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलेगा। तब तक के लिए दीजिए हमें इजाजत। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।